नमस्ते दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में कुछ मज़ेदार चीज़ें देखेंगे जो Facebook पे रहता है, शायद हर किसी को इसका आइडिया नहीं होगा। तो आज इस वीडियो को देखने के बाद आइडिया हो जाएगा, यानी कि पता चल जाएगा कि कुछ मज़ेदार चीज़ें भी Facebook पे मौजूद है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखें। तो ये, ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये मेरा Facebook का टाइमलाइन है। तो आपको सबसे पहले Facebook ओपन करना है और करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो इसमें इसमें क्लिक कर देना है। तो क्लिक कर देने के साथ साथ यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस मिलेगा। सबसे टॉप पे आपका कुछ प्रोफाइल का नाम वगैरह आएगा। तो इसको क्या करना है, आपको स्क्रॉल अप कर देना है। तो स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ सेकेंड लास्ट पे आप देख सकते हो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप सेटिंग्स देख रहे हैं तो उसमें आपको क्लिक करना होगा। तो सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे टॉप पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन है। अगर आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे जाएगा तो आप क्या कर सकोगे, वहाँ पे अपना नाम चेंज कर सकोगे और नंबर, मोबाइल नंबर चेंज कर सकोगे और E-mail Address को चेंज कर सकोगे। उसके बाद आप अपना जो अकाउंट है उसको डीएक्टिवेट भी कर सकता है। उसके बाद ये सिक्योरिटी पे, ये सिक्योरिटी एंड लॉगिन पे आप यहाँ पे जाने के बाद यहाँ से आप ये चेंज पासवर्ड, तो चेंज पासवर्ड पे जाके आप यहाँ पे अपना Facebook के पासवर्ड चेंज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका Facebook अकाउंट क्या-क्या मोबाइल से लॉगिन किया गया है, ये सब आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ से फिर वापस निकल के आपको फिर से स्क्रॉल अप करना है। उसके बाद यहाँ पे प्राइवेसी सेटिंग्स है, तो यहाँ आपको क्लिक करना है। तो प्राइवेसी सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ आप कुछ देख सकते हो, कुछ सवाल पूछा गया है, जैसे कि who can see the people page pages and list you follow. तो यहाँ पे पूछा गया है कि आप किसी इंसान को Facebook पे फॉलो करते हो या किसी पेज को फॉलो करते हो तो वो सब चीज़ को कौन कौन देख सकता है। तो यहाँ पे आप क्लिक करके यहाँ आप चूज कर सकता है, जैसे कि पब्लिक करने से हर कोई देख सकेगा और फ्रेंड्स करने से जो आपका फ्रेंड लिस्ट में है वो देख सकेगा। और यहाँ पे फ्रेंड्स एक्सेप्ट करने से तो यहाँ पे कुछ सिलेक्टेड फ्रेंड्स हो, होंगे वो लोग सिर्फ देख सकेगा। उसके बाद यहाँ ओनली मी, तो ओनली मी में करने से क्या होगा, सिर्फ आप देख सकोगे और कोई नहीं देख सकेगा। तो ऐसे भी आप यहाँ बना के रख सकता है। उसके बाद मेरा ओनली मी पे है। उसके बाद यहाँ पे Who can see your stories, यानी कि आपका जो स्टोरीज है उसको कौन कौन देख सकते हैं, इसको भी यहाँ आप क्लिक करके यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो। तो पब्लिक करने से हर कोई देखेगा और फ्रेंड्स करने से आपका फ्रेंड लिस्ट में जो जो है वो सिर्फ देख सकेगा। तो कस्टम भी कर सकते हैं और हाइड स्टोरी ऐसे ये सब आप आपका हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन मेरा फ्रेंड्स पे है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे भी who can see your highlights, ये सबको कौन देख सकते हैं, उसको पब्लिक करना है तो कर सकता है, फ्रेंड्स करना है तो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे who can send you friend request, यानी कि आपको कौन कौन फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर सकता है, तो इसमें भी आप क्लिक करके यहाँ पे भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर एवरीवन करेगा तो कोई भी आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकता है। मेरा यहाँ पे फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स बना के रखा है, तो फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स में क्या होगा, आप जिसका फ्रेंड है उसका फ्रेंड आपको फ्रेंड फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर सकोगे और दूसरा कोई अनजान नहीं कर सकेगा, जो आपका फ्रेंड का फ्रेंड लिस्ट में भी नहीं है वो लोग नहीं कर सकेगा। तो ऐसे भी आप बना के रख सकता है, ये काफ़ी मज़ेदार है। तो ऐसे करके ये सब आप कर सकते हो, आप देख के कर लेना। तो यहाँ से फिर वापस निकलते हैं। तो वापस निकलने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो टाइमलाइन एंड टैगिंग, तो यहाँ पे आप क्लिक करके ओपन कर लेना है और ओपन करके यहाँ पे फर्स्ट में who can post on your timeline, तो आपका टाइमलाइन पे कौन पोस्ट कर सकते हैं उसको भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स करने से आपका फ्रेंड्स भी कर सकोगे और आप भी कर सकोगे, लेकिन मेरा ओनली मी है तो यानी कि मेरा टाइमलाइन पे मैं खुद अकेला पोस्ट कर सकता हूँ। तो ऐसे बना के रखा है। और यहाँ पे आपका दोस्त लोग का पोस्ट वगैरह को अलाउ करना है ना नहीं करना है, ये सब भी आप यहाँ सेट कर सकोगे। उसके बाद जो कभी-कभी क्या होता है कि दोस्त लोग ज़्यादा ही कुछ टैग करता है, अपना फ़ोटो वीडियोस जो भी पोस्ट है उसमें टैग करता है, तो यहाँ पे भी आप बना के रख सकते हो। जैसे कि who can see post that you are tag in, तो आप कि, किसी फ़ोटो में या वीडियो में टैग करके रखा है तो उसको कौन देख सकता है बोलने से यहाँ आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। मेरा ओनली मी है तो आप यहाँ पे फ्रेंड्स कर सकते हो, फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स एवरीवन भी कर सकते हो, ये आपका हिसाब से कर लेना। उसके बाद तो ऐसे करके यहाँ बहुत सारा है, उसको आप अपना हिसाब से बना सकते हो। उसके बाद वापस निकलते हैं और वापस निकलने के बाद आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे पब्लिक पोस्ट है। तो पब्लिक पोस्ट पे आप क्लिक करके ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे who can see your followers on your timeline, तो ये सबको भी आप बना सकते हो। पब्लिक करने से सभी देख पाओगे, फ्रेंड्स करने से फ्रेंड्स ही देख सकोगे और ओनली मी करने से खुद अकेला देख सकोगे। उसके बाद जो भी कमेंट वगैरह को भी आप यहाँ कंट्रोल कर सकते हो। पब्लिक करने से कोई भी कमेंट कर सकता है और फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स करने से दोस्त का दोस्त लोग और फ्रेंड्स करने से ओनली फ्रेंड, ऐसे करके आप यहाँ पे कमेंट को भी कंट्रोल कर सकता है। तो दोस्तों इतना कुछ मज़ेदार चीज़ें हैं, शायद हम सबको पता नहीं होता होगा, तो मैक्सिमम लोगों को पता होगा, ऐसे तो नहीं कहूँगा, लेकिन कुछ लोग होगा जो पता नहीं होगा, तो उनके लिए ये ये वीडियो जो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो दोस्तों और एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि ये जो मैं टाइमलाइन पे आया तो यहाँ पे यहाँ पे अगर मैं कुछ भी कुछ कुछ भी अगर यहाँ पे जैसे कि मैं एक सिलेक्ट कर लेता हूँ एक फ़ोटो, तो दोस्तों ये मैंने एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। तो सिलेक्ट कर लेने के बाद ये जो आप ऊपर पे देख रहे हैं यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे पब्लिक लिखा हुआ है, तो इसको यहाँ पे क्लिक करके तो यहाँ पे भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। पब्लिक करने से सब लोग देख सकेगा, उसका बाद फ्रेंड्स करने से आपका फ्रेंड्स लोग जो आपका फ्रेंड लिस्ट में है वो सब देख सकेगा। और यहाँ लास्ट पे है एक ओनली मी करके, तो ओनली मी करके ओनली मी करके उसके बाद अब यहाँ से वापस निकलना है। तो ऐसे करके आप अगर इस फ़ोटो को पोस्ट करोगे तो इस फ़ोटो को कोई भी नहीं देख सकेगा, सिर्फ और सिर्फ आप देख सकोगे, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी ओनली मी करके रखा है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये जो वीडियो है ये जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ होगा। उसके बाद मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जो मालूम नहीं था वो भी मालूम हो जाएगा। उसके बाद आप मेरा वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक करके कमेंट करके बता सकते हैं। आपका लाइक और कमेंट से मुझे ढेर सारे मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों इस तरह के Technical Videos वगैरह देखना चाहते हो तो आप सब कमेंट करके बता सकता है, ताकि मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे भी वीडियो बना सकूं।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलेंगे नए एक वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तो जाने से पहले मैं आप सबको कहना चाहूँगा, अगर मेरा जो कंटेंट वगैरह वीडियोस जो अच्छा लगता है तो आप मेरा YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है। और मुझे Facebook पेज और Instagram, Twitter सभी पे फॉलो कर सकते हो, सभी पे मैं कुछ ना कुछ अपडेट करता रहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए एक वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.